हेलो दोस्तो एक भालू आम तोर पर एक सेर की तुल्ला में भाड़ी और मजबूत होता है और उसके पास काफी अधिक सहन सक्ती होती है एक सेर हाला की एक विशेस रूप से मांसहारी सिकारी होने के नाते एक अधिक कुसल हत्यारा और लड़ाकू है लेकिन क्या होगा जब दोनों आपस में लड़ने लगे तो कौन जितेगा आईए जानते हैं इस वीडियो में वीडियो सुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ अगर आप ये जानना चाहते हैं कि क्या होगा जब सेर हाथी या बाग से लड़ेगा तो जानने के लिए या तो आप हमारा चैनल विजिट कर सकते हैं या डिस्कृप्शन चेक कर सकते हैं वहाँ इन वीडियो का लिंक दिया गया है तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं ये इंट्रेस्टिंग वीडियो Without any time waste, let's start the video of fact हमसे भारी होने और एक वयस्क मनुस्य को मारने में पुरी तरह सक्षम होने के बावजूद वे हमसे डरते हैं आपको केवल अपनी बाहों को लढ़ाने और भालू पर चिलाने की आवसरता है और भालू भाग जाएगा एक समानने अकार की कोई भी बिल्ली और यहां तक की एक छोटी बिल्ली भी एक इनसान से बिल्कुल नहीं डरेगी तो हम आसानी से कह सकते हैं की लडाई लंबे समय तक चलेगी भालू के लिए अधिक संभावना होगी अगर सेर उसे उकसाए क्यूंकि भालू जल्दी कुरोधित नहीं होता है लेकिन जब यह कुरोधित हो जाए तो आसान नहीं होगा सेर के लिए इसे हराना और उस मामले में सेर सायद भालू को छोड़ देगा और अगर सेर भालू को बिना उकसाए उस पर आकरमन कर दे तो भालू के लिए खेल खत्म हो जाएगा अक्सर सेर अपने सिकार के साथ बहुत आगरा नहीं करते हैं कुल मिलाकर ये फाइट सेर के पक्ष में 60% होगा लेकिन अगर भालू सेर के वज़न से हलका और कमजोर है तो आसानी से कहा जा सकता है कि भालू के पास बहुत कम संभावना होगी और तब सायद सेर के पक्ष में 90% संभावना होगा तो दोस्तों कैसी लगी आपको ये वीडियो हमें कमेंट कर जरूर बताईएगा और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दे और चैनल पढ़ना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले तो चलिए मिलते हैं अगले इंट्रेस्टिंग वीडियो में